दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे सक्पिसाली मंत्र की जिसे तुरंट नहाने के बाद बूल दे आपकी कोई भी मनोकाम ना हो हाथो हाथ पूरी होगी तो दोस्तो चलिए अरम करते हैं इस वीडियो के बारे में दोस्तो हमारे शाद बहुत बार ऐसा होता है कि काफी चीजे हम करना चाहते हैं लेकिन उनमें बादाय उत्पन होने के कारण हमें सफलता नहीं मिल पाती और यहां समश्याएं और बादाय कई परकार की होती हैं जो किसी भी तरह से हमें परिसान कर रही होती हैं इसलिए दोस्तो कैसे आप इनसे बस सकते हैं आज हम आपको इसी के बारे में बताएंगे कि जब भी आप नहाते हैं तो कैसी आपको अपने आसपास सुरक-छाग घिरा बनाना चाहिये क्योंकि जैसे ही आप नहाने के बाद यहां मंत्र बोल दीते हैं तो तुरंद आपके साथ अपने आप ही अच्छी घटनाग घटित होने लगती है और जितनी भी चीजे आप करते हैं उसमें आपको सपलताई तो मिलती ही है साथ ही आपके कारियों से सारी बाधाई दूर हो जाती हैं और जो लोग आपको पसंद नहीं करते वो सभी लोग कर सकते हैं इससे उनकी बिमारी भी बहुत जल्दी ठीक होने लगती है तो दोस्तों आपको करना है कि जब भी आप नहाते हैं तो नहाने के बाद दोस्तों आपको महामिर्तुन जय मंत्र का जाप करना है इस मंत्र से कैसे आपको सुरक्षा प्राप्त करनी है इसके बारे मे हम आपको बताएंगे कि किस तरह आप इस मंत्र की बंद सक्ति को अपने लिए खोल सकते हैं और इससे कैसे आप बहुत जल्दी इसका लाप राप्त कर सकते हैं दोस्तो मंतर की शक्ति को कैसे खोला जाए इसके बारे में बहुत से लोग नहीं जानते जो आज हम आपको बताएंगे दोस्तो यह भगवान सिव का एक मात्र ऐसा मंतर है जिससे भगवान सिव तुरंत प्रसन्न हो जाते हैं अगर यह मंत्र आप सिद्ध कर देते हैं तो इस मंत्र के साहिता से व्यक्ति की भयंकर से भयंकर बिमारी भी कुछी दिनों में सही हो जाती है और आपको किसी भी परकार की बुरी सक्तिया परिशान नहीं कर सकती बलकि इसके बाद अगर आप बुरी सक्तियों के पास भी जात तो दोस्तो आप नहाने के बाद आपको करना यह हो है कि एक गिलास में आपको साप पानी लेना है और 11 बार इस मंत्र का चाप करना है दोस्तो महा सक्किसाली शिव का महा मिर्टियु जय मंत्र इस परकार है दोस्तो यह कोई सधारन मंत्र नहीं है देवो के देव महा देव सीव का मंत्र है इसलिए इसे बड़ी साउधानी से बोले यानि कि इसे बोलते समय त्रूटी ना करे इसका उचारन सुद्ध होना चाहिए दोस्तो ध्यान रहे साप पानी गिलास में लेने के बाद इस मंत्र को जब आप बोल रहे हो तो अपना मूँ पाने के पास लेकर आए और अब जब आप नहाने जा रहे हैं तो उस पानी के गिलास को जिस पानी से आप नहा रहे हैं उस बाल्टी में डाल दे जैसे ही आप नहा ले उसके बाद जब आप अंतिम बार अपने उपर पानी डाल रहे हो तो आपको सिव के इस मंत्र को बोलते हुए अपने मनोकामना बोल देनी है दोस्तो मंत्र है ओम नमा सिवाई सुभम सुभम कुरू कुरू सिवाई नमा ओम ये मंत बस एक बार बोल कर आपको अपने मनों काम ना बोल देनी है अगर दोस्तों ये उपाए आप रोज कर लेते हैं तो आपको खुद विस्वास नहीं हुगाओ कि इतना ज्यादा बदलाओ आपके जीवन में आएगा कि आपके जीवन की सारी परिसानी दूर हो जाएगी सुक सिम्रिधी आपके घर में होगी तता धंधाने से आपका घर बनने लगेगा दोस्तों अगर इस उपाए में कोई भी आपकी समशिया है या आप कुछ पूछना चाहते हैं हम आपके जवाब देने का प्रियास करेंगे अभी के लिए इतना ही धन्यवाद